Hey guys, welcome back to my channel Sangeeta's life और मैं हूँ Sangeeta. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मेरा fridge का डीप क्लीनिंग प्रोसेस। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, आप लोग बहुत दिनों से मुझे बोल रहे थे हम मैं कैसे मेरा fridge की डीप क्लीनिंग करती हूँ वो मैं शेयर करूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मेरा fridge का डीप क्लीनिंग प्रोसेस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एट फर्स्ट मैं fridge के ऊपर जितना सामान था सारे सामान को ऐसे खाली कर दूंगी और ये बिल्कुल जब खाली हो जाएगा तब मैं fridge का क्लीनिंग शुरू करूंगी। मैं ना fridge के ऊपर एक कवर रखती हूँ, आपको दिख रहा होगा ब्लू कलर का, तो ये कवर को भी मैं हटा दूंगी और ये सारे जितना सामान है सारे हटा के और सब हम क्लीन करने के लिए रख देंगे। ये कवर देखिए, ये कवर के ना दोनों तरफ पॉकेट बना हुआ है और मैं fridge के ऊपर ऐसे करके रखती हूँ और इस पॉकेट्स के अंदर छोटा मोटा कुछ भी किचन का सामान या कुछ भी सामान मैं इसके अंदर काफ़ी सारा भर के रखती हूँ। ये थ्री थ्री करके सिक्स पॉकेट इसमें बना हुआ है। इसमें मेरा मेजरिंग कप वगैरह बहुत सारे चीज़ें इसके अंदर रखा रहता है इस पॉकेट के अंदर। इसे भी मैं खाली कर लूँगी और ये fridge के ऊपर ढका रहता है तो इसलिए मैं इसको भी आज क्लीन कर लूँगी क्योंकि मेरा fridge का डीप क्लीनिंग हो रहा है, इसीलिए सारे सामान को मैं इकट्ठे एक जगह में रख लूँगी क्योंकि इसको फिर से मुझे ऑर्गेनाइज़ करना पड़ेगा ये ड्राई होने के बाद, इसलिए मैं एक जगह में रख लूँगी और जिसमें मुझे इजीली मिल जाए और इसको मैं वॉश करने के लिए डाल दूँगी। और सबसे पहले मैं इसको डिस्कनेक्ट करूंगी fridge को और fridge के अंदर जितना सामान है सारे सामान को भी ऐसे ही मैं खाली कर दूंगी। Fridge के अंदर जो राइट साइड में मैं अभी जहां सामान हटा रही हूं, यहाँ पे ज़्यादातर मेरा मसाला और मैदा सूजी ये सब रखा रहता है क्योंकि मैदा सूजी ये सब में बाहर रखने से कीड़े आ जाता है और कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो एक्स्ट्रा लेके रखती हूँ वो सब भी रखती हूँ। Fridge के अंदर ये बहुत सही रहता है, इसलिए मेरा fridge थोड़ा भरा लग रहा है। और बाकी इधर जो आ, सामान है ये सारे सामान को मैं हटा दूँगी और fridge मेरा बिल्कुल जब खाली हो जाएगा उसके बाद क्लीनिंग मैं शुरू करूँगी। अभी मेरा fridge खाली हो गया है। अब fridge के अंदर जितना सामान इसका पार्ट है इसको सारे खोल के इसको भी वॉश करने के लिए मैं डाल दूंगी। अब मैं दिखाती हूँ fridge मेरा पूरा खाली हो गया है। अब देखिए fridge मेरा कितना गंदा लग रहा है क्योंकि मैंने ना काफ़ी दिनों से fridge को क्लीन नहीं किया था। मुझे वीडियो बनाना था इसलिए मैंने सोचा fridge को कुछ दिन छोड़ देते हैं क्योंकि जब गंदा रहेगा तभी अगर मैं क्लीनिंग करूंगी तब बहुत अच्छे से पता चलेगा। आप देख सकते हैं कितना स्टेन हो गया है इसमें ना मेरे हाथों से हल्दी गिर गया था तो इसलिए इतना ज़्यादा स्टेन हो गया है, तो मैंने उस टाइम छोड़ दिए थे। अब मैं इसको क्लीन करना शुरू करूंगी। तो सबसे पहले एक ड्राई कपड़ा लेके सारे जो fridge है ना सारे fridge को एक बार मैं ऐसे ही मतलब पोंछ दूँगी। तो इसमें क्या है, जितना एक्स्ट्रा जो डस्ट और कुछ भी लगा होगा ना इसके अंदर, वो सारे क्लीन हो जाएगा। अब मैंने एक बोल में लिया है लेमन। लेमन मैंने काट के उसको उल्टा कर लिए हैं और इसमें लिए हैं बेकिंग सोडा। लेमन और बेकिंग सोडा को ऐसे एक साथ मिक्स करके इस fridge में बहुत अच्छा से मैं लगा दूंगी, क्योंकि मैंने अभी दिखाया था मेरे fridge में काफ़ी सारा स्टेन था, तो लेमन और बेकिंग सोडा की वजह से स्टेन काफ़ी हद तक हट भी जाएगा। और बेकिंग सोडा लगाने से क्या है, जो fridge के अंदर जो थोड़ी सी गंदी बदबू आती है या fridge में काफ़ी दिन ना क्लीन करो तो इसमें तो जर्म्स भी आ जाता है, बैक्टीरिया वगैरह हो जाता है, तो ये सारे बैक्टीरिया वगैरह मर जाता है और fridge का, fridge काफ़ी अच्छा से क्लीन हो जाता है और fridge चमकने लगता है। चारों तरफ fridge के बॉडी में बहुत अच्छे से ऐसे लगा देंगे और कुछ हम ऐसे छिड़क भी देंगे बेकिंग सोडा को और दे के मैं 15 मिनट्स के लिए fridge को बंद करके मैं छोड़ दूंगी। तब तक जो fridge से मैंने सारा सामान जो निकाला था, fridge का जितना पार्ट मैं खोल सकती हूँ सारा पार्ट को मैं अच्छा से फिर क्लीन करूँगी और तब तक मेरा fridge बंद रहेगा।
अब मैं इधर आ गई हूँ। सारा जो हम निकाल दिए थे इसका जितना पार्ट खोल सके वो सारे को क्लीन करने के लिए ये सारे को मैं आ, मेरा जो डिश वॉशिंग सोप है, डिश वॉशिंग सोप और स्क्रैप दे के सारे जितना इसका पार्ट को मैं क्लीन कर सकती हूँ सारे इसको क्लीन करके फिर वॉश करके एक ड्राई कपड़ा देके इसको पोंछ के ना हाफ एन आवर के लिए मैं धूप में डाल दूँगी तो बहुत अच्छे से ये क्लीन हो जाएगा और एकदम जर्म्स फ्री भी हो जाएगा। तो धूप में डाल दूँगी मैं और तब तक मेरा fridge को मैं ऐसे ही छोड़ दी हूँ और ये सारे मैं अच्छा से एकदम क्लीन कर लूँगी। ये देखिए जितना निकल सकता है उतना मैं निकाल ली हूँ। बाकी तो जितना मेरा पुराना ओल्ड मॉडल का fridge है, आज से पंद्रह साल पुराना fridge है, तो मेरा जब हस्बैंड बैचलर थे तब का fridge है। मेरे पास छोटा सा fridge है, तो उसको मैं बहुत केयर से रखती हूँ क्योंकि ये fridge ना काफ़ी अच्छा से सर्विस देता है। बस छोटा है तो हम सिर्फ दो ही लोग हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और ये fridge को इसीलिए मैं थोड़ा सा अच्छा से केयर से ही रखती हूँ। आप समझ सकते हैं फिफ्टीन ईयर्स हो गया है ये fridge में, अभी तक कोई खराबी नहीं है, बस ओल्ड मॉडल का ही है। सारे चीज़ों को भीम लिक्विड देके अच्छे से क्लीन कर लूँगी। ये प्लास्टिक का है ना तो बहुत अच्छा से ये कोई भी डिश वॉशिंग सोप देके स्क्रब देके थोड़ा सा हल्का हाथों से घिस देने से बहुत इजीली क्लीन हो जाता है। अब मैं ये कवर को भी अच्छा से वॉश कर लूँगी और ये सारे को अब हम डाल देंगे धूप में। तो उसके बाद ये जब जब तक सूखेगा ना तब तक मैं fridge क्लीन करूँगी। जब fridge क्लीन करना मेरा ख़त्म होगा तब तक ये बहुत अच्छा से ड्राई हो जाएगा।
आप मैं एक डीआईवाई क्लीनर मैं बनाऊंगी। इससे क्लीन करने से ना fridge एकदम चमक जाएगा। ये क्लीनर बहुत अच्छा है। तो इसके लिए मैंने लिया है one tablespoon baking soda, one teaspoon dish washing soap. आप कोई भी सोप ले सकते हैं, डिश वॉशिंग कोई भी सोप, भीम चाहे कुछ भी। और, और हम लेंगे टू टीस्पून विनीगर। विनीगर इसमें डालने से देखिए जैसे ही डाले इसमें एक रिएक्शन होके इसका कितना सारा झाग निकल आएगा। इसको अच्छा से ऐसे मिक्सअप कर देंगे, एक देख सकते हैं बहुत अच्छा सा एक झाग निकल आता है। और ये क्लीनर बिलीव मी गाइस बहुत ही अच्छा है। इसको आप लगा देंगे ना तो fridge में बहुत अच्छा सा एक चमक आ जाता है, एकदम बिल्कुल नया जैसे लगने लगता है। और fridge का रबर वगैरह में तो क्लीन करना बहुत मुश्किल होता है, वहाँ पे बहुत जल्दी क्लीन होता नहीं है। Fridge का रबर क्लीन करना ही ज़्यादा मुश्किल का काम होता है। तो एक ब्रश हम ऐसे लेंगे, टूथब्रश, और टूथब्रश लेके इस ब्रश के थ्रू जो इसका जो रबर है, रबर में चारों तरफ बहुत अच्छा से लगा देंगे। फर्स्ट हम रबर में लगाएंगे क्योंकि रबर में ज़्यादा डस्ट रहता है और मेरा fridge किचन में रखा रहता है बोल के इसमें स्टिकीनेस भी आ जाता है। और मेरा चिमनी भी नहीं है, एग्जॉस्ट रहता है, तो एग्जॉस्ट की वजह से ना बहुत मतलब स्टिकीनेस तो आ ही जाता है। तो फर्स्ट मैं ये सारे में लगा दूँगी रबर में, उसके बाद fridge का बॉडी क्लीन करूँगी। जब तक मैं बॉडी क्लीन करूँगी ना तब तक इसमें क्या है, जो इसमें जो गंदगी है वो काफ़ी हद तक क्लीन हो जाएगा। तो बहुत अच्छा से मैं इसको लगाऊंगी। ये रबर में, रबर को क्लीन करने के लिए इस तरह से छोटा ब्रश बहुत काम का है। ऐसे ऐसे ही करके ब्रश से मैं बहुत अच्छे से fridge में लगा दूंगी। ये आप देख सकते हैं। इस साइड साइड वाला जो रबर है ना, यहाँ पे आप कभी कभार देखे होंगे कॉकरोच आ जाता है, बट इस तरह से डीआईवाई क्लीनर देके अगर fridge को क्लीन करेंगे ना तो यहाँ पे कॉकरोच वगैरह भी नहीं आता है, क्योंकि विनीगर का जो स्मेल होता है इसमें कॉकरोच नहीं आता है। बिल्कुल जर्म्स फ्री, कॉकरोच फ्री हो जाएगा एकदम। पूरा fridge में अच्छा से लगा दूंगी। रबर रबर में सबसे पहले मैं लगा रही हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा डस्ट इसी में ज़्यादा होता है। उसके बाद fridge का जो बॉडी है, बॉडी में लगाने के लिए मैंने एक स्कॉच ब्राइट लिया है। स्कॉच ब्राइट में हम ये डीआईवाई को लेंगे, लेके पूरा fridge को बहुत अच्छा से आ, हल्का हाथों से घिस देंगे, क्योंकि मेरा fridge बहुत ज़्यादा वो नहीं है, मॉडर्न नहीं है, तो इसमें लाइट हाथों से करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कितना भी इसमें ज़ोर से मैं घिसती हूँ तो इसमें कोई दाग वगैरह कुछ नहीं होता है। तो बहुत अच्छा से पूरा fridge का जो बॉडी है, बॉडी में लगा दूंगी।
और मेरा जो इसमें स्टेन वगैरह लग गया था ना, मैंने ऑलरेडी पहले से ही लेमन और सॉरी बेकिंग सोडा से घिसा था तो काफ़ी हद तक स्टेन वगैरह हट गया था। आप जो ये जो स्कॉच ब्राइट है, इससे धीरे धीरे करूँगी तो ये काफ़ी अच्छा से क्लीन हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरा fridge पहले कैसा था और धीरे धीरे कैसे क्लीन हो रहा है। मैं अभी जस्ट स्कॉच ब्राइट से क्लीन कर रही हूँ, कपड़े से अभी पोछी नहीं हूँ। तो अब देख सकते हैं ये धीरे धीरे क्लीन हो ही रहा है। पूरा बॉडी का हो गया मेरा क्लीन करना। अब नीचे का ये है, मैंने डीप फ्रिज को बंद किया था ना तो थोड़ा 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 करके पानी गिर रहा है तो इसीलिए नीचे गीला गीला हो गया है। नीचे का भी ऐसे क्लीन कर दूंगी पूरा। ये थोड़ा थोड़ा पानी गिर रहा है क्योंकि डीप फ्रीज का थोड़ा थोड़ा करके पानी आ रहा है, ऐसे डिफ्रॉस्ट हो गया है। अब इधर वाला थोड़ा सा ज़्यादा ही ये है, यहाँ पे मैं हल्दी का पाउडर रख दी थी और हल्दी का पाउडर का जो आ, ये पैकेट था ना वो फट गया था, तो जिसके वजह से मैंने जैसे fridge खोला तो उसका पाउडर मुंह से निकल गया, जिसकी वजह से मेरा fridge ना येलो येलो हो गया कि ये हल्दी का कलर है। ये सारा कलर कैसे छूटता है मैं आपको अभी दिखाऊंगी, ये सारे एकदम क्लीन हो जाएगा। यही क्लीनर दे के क्लीन करूँगी ना तो बहुत अच्छा से क्लीन हो जाएगा। ये देखिए साइड का जो रबर है यहाँ पे पहले से ही हमने लगा दिए थे ले जो डीआईवाई लिक्विड, और इसमें देखिए कैसे क्लीन हो जा रहा है। सारा fridge को मैंने स्क्रैप कर लिया है। अब मैं एक कपड़े को गीला किया है, गीला करके बहुत अच्छे से उसको निचोड़ लिए हैं। निचोड़ के सारे fridge को मैं ऐसे क्लीन करूँगी। एक बार पोंछ दूँगी बहुत अच्छा से। एक बार पोंछने से fridge क्लीन नहीं होगा क्योंकि इसमें डिश वॉशिंग सोप भी है, कम से कम तीन बार इसको वॉश करना पड़ता है। तो बार बार मैं कपड़े को गीला करके फिर इसको अच्छा से निचोड़ के फिर इसको क्लीन करूँगी। एक बार तो फर्स्ट मैं ऐसे ही कर लूँगी, सेकंड टाइम फिर इसको आ, कपड़े को वॉश करके अब बहुत अच्छा से निचोड़ के फिर करूँगी। लास्ट थर्ड टाइम एकदम अच्छा से फ्रेश पानी से पूरा fridge को क्लीन करके इसके बाद कपड़ा दे के बहुत अच्छा से पोंछूंगी।
उसके बाद लास्ट में एक ड्राई कपड़ा देके फिर fridge को फ्रोज दूँगी। ये मेरा लास्ट फिनिशिंग हो जाएगा और fridge एकदम मेरा fridge पहले से काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो गया है। अब मेरा जो fridge है, fridge का पीछे भी क्लीन कर लेती हूँ। इसका पीछे ना पानी गिरने के लिए एक ट्रे लगा रहता है, इस ट्रे को मैं निकाल लिया है और इसका पीछे भी अच्छा से कपड़ा दे के मैं झाड़ दूँगी क्योंकि छोटा मोटा जाला इसमें लग जाता है। इसके ऊपर ना नेट टाइप का बना हुआ है और जहाँ पे मेरा fridge रखा रहता है वहाँ का जो फ्लोर है, फ्लोर हमेशा ब्लॉक रहता है। डेली मैं fridge को हटा के ऐसे क्लीन नहीं कर पाती हूँ क्योंकि fridge में बहुत ज़्यादा सामान रहता है तो fridge भारी रहता है। तो मैं जो फ्लोर है, फ्लोर को भी अच्छा से स्क्रॉच बाइट दे के और वहाँ पे साबुन दे के बहुत अच्छे से मैं पहले क्लीन कर लूँगी। उसके बाद जैसे फ्लोर मेरा क्लीन हो जाएगा उसके बाद मैं ये ट्रे को वॉश करके, जो पीछे लगा रहता है ट्रे, उसको वॉश करके फिर उस ट्रे को मैं लगा दूँगी। उसके बाद fridge को फिर सीधा कर लूँगी। सारे मैं क्लीन कर लेती हूँ क्योंकि फ्लोर को जब मैं fridge का क्लीनिंग करती हूँ तो फ्लोर को भी क्लीन कर लेती हूँ। ये देख देख सकते हैं ये वाला ट्रे मेरा रखा रहता है। ये ट्रे भी काफ़ी दिन हमने वॉश नहीं किया था तो ये भी गंदा हो रहा था। इसे भी अच्छा से ऐसे क्लीन कर लूँगी। क्लीन करने के बाद फिर से मैं इसको fridge के पीछे लगा दूँगी और उसके बाद fridge के जो ऊपर वाला पोर्शन है वो सारे मैं क्लीनिंग शुरू करूँगी। अब ये एकदम क्लीन हो गया है, अब इसको वॉश करके मैं लगा देती हूँ। अब fridge के ऊपर क्लीन करने के लिए मैंने एक डीआईवाई स्प्रे बनाया है। इसमें भी मैंने सेम लिए हैं बेकिंग सोडा और डिशवॉशिंग सोप और विनीगर, ये लेके और पानी देके पानी दिए हैं। और इसको जो विनीगर के साथ हमने इसमें दिए हैं पानी, जितना विनीगर लिए हैं उतना ही हमने पानी इसमें ऐड किए हैं। और ये जो स्प्रे है ना, इससे जो मेरा fridge का जो बाहर वाला बॉडी है इसको मैं वॉश करूँगी। इससे इसका बाहर वाला जो बॉडी का जो स्टिकीनेस, डस्ट सब बहुत अच्छा से एकदम हट जाएगा।
ये देखिए, और एक कपड़ा लूँगी, और सूखा कपड़ा, सूखा कपड़ा लेके और इसको स्प्रे करके बहुत अच्छे से क्लीन कर दूँगी। तो मेरा fridge एकदम अच्छे से चमक जाएगा। और इसका जो डीप फ्रीज था, मैं डिफ्रॉस्ट होने के लिए डाल के रखी थी, आ, तो ये डिफ्रॉस्ट हो गया है। इसके अंदर भी सेम ऐसे ही प्रोसेस में मैंने क्लीन कर लूँगी, पूरा अंदर बाहर। जैसे ही मेरा जो लिक्विड था डीआईवाई, उससे एकदम अच्छा से क्लीन कर लूँगी। ये देखिए मेरा fridge अंदर बाहर बिल्कुल कम्प्लीटली क्लीन हो चुका है। आफ्टर क्लीनिंग मैं आपको मेरा fridge दिखा रही हूँ। आपको लग रहा है जो मेरा fridge का पहला नज़ारा था वो कैसा था और आप कैसा लग रहा है, आप खुद देख सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा से चमक रहा है। ये रबर देखिए, आपको लग रहा है ये पंद्रह साल पुराना fridge है मेरा, आपको देख के बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इसके देखिए कि कितना पीला पीला हो गया था इसका बॉडी, आप देख सकते हैं कितना अच्छा से ये क्लीन हो गया है। ये हल्दी की वजह से हो गया था, बहुत अच्छे से क्लीन हो गया है, आप देख सकते हैं। सारा ट्रे वगैरह मैंने लगा दिया अभी। लगाने के बाद ये देखिए कितना चमक रहा है, वाइट वाइट एकदम। ट्रे वगैरह भी एकदम वाइट कलर का है, तो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, आप खुद ही देख सकते हैं। एकदम ग्लो आ गया fridge में। अब बॉडी की देखिए बाहर का।
तो ये था मेरा fridge का डीप क्लीनिंग। Fridge मेरा एकदम चमकने लगा। ऐसे DIY बना के अगर आप fridge को क्लीन करेंगे ना, आपका fridge बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो I hope guys मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। हम फिर मिलते हैं और एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा।